नमस्ट कर दोस्तों मैं शुवन सुनंग की अपने यूट्यूब चैनल लॉट टेस्टिंग प्लस में आपका स्वागत करता हूं आज मैं आप से पुना एक नए विशे की और चर्चा करने के लिए हूँ आज कभी से एक्जिगुटिव एस्टेट और उसकी स्थानी है दिका कोड़ 1973 के सेक्शन 20 की ओर हमें चलना पड़ेगा जहां पर एक्जिगुटिव मैस्टिट की विशे में चल्चा की गई है उसके क्लासव नों बताया गया है इन एवरी डिस्टिक और इन एवरी मेट्रपोलेटिन एरिया बाइद स्टेट गर्मेंट में अपाइंड आज मै प्रतेएक जिले और प्रतेएक महानगर छेत्र में उतने विक्तिय को जितना वा उचित समझे कार पालक में स्टेट नियुद कर सकती है और उनमें से एक को जिला में स्टेट नियुद करेगी जयां कि राजichen कार जो होगी एक्सिट्रिक में स्टेट के निक्ति कौन करेगा राज सरकार करेगी कहा करेगी जिले में और प्रतेएक महानगर छेत्र मेंả速 में pot अभी सिर्क लास्टरम में बताया के.. तियालिया ओर पहले कार Brush मेंश्येट की निवक्ति होगी फिर उसी कारपालक क्षेट में से राशस्रकार ज immense जो होगी किसी कारपालक मेंश्येट को अपर जिला मेंश्येटार आीडियम दिप करेंदैगे और ऐसे मैंस्येट को इस सहीता के अधिन यानि CRPC की अधीन या तत्त समय प्रवर्थ किसी अन्विधी की अधीन यानि कि एनी अधर लॉओ के अंतरगा जिला में स्टेट की वो सब शक्तिया प्याप्त होंगे जो राजसरकार निर्दिष्ट करें एनगे TD साव को DM साव की बात होई है और ऐडियम साव की निवक्ति है अब इसे क्योंड से चलते हैं यहां क्लास्ट्रीम बताया किया है, whenever in any consequence of the office of the district state becoming vacant and any officer succeed temporarily to the executive administration of the district, such officer shall pending the order of the state government exercise all the power and perform all the duty respectively conferred and imposed by the code on the district में state, जब कभी किसी जिला में state के पत की रिक्ति के पर्णाम सरूप कोई अधिकारी उस जिले के कारपालक प्रशाशन के लिए आस्थाई रूप से उतर वर्ती होगा, यानि कि अगर डियम साहब का पत रिक्त है, तो उसका जो नीचे का जो उतर वर्ती होगा, वो कालपारक प्रशाशन के लिए अथ्थाई रूप से उतर वर्ती होगा, और ऐसा अधिकारी रास्तरकारदरा आधिश दिये जानने तक, करमशा उन सभी शक्तियों को प्रियोग और करता को पालन करेगा, जो इस सहीता के द जो उनके पत को सहमालेंगे, जो उनके उतर वर्ती होगे, और उनको डीम साग के वो सारी पावर जो है रास्तरकार दे सकता है, तो इस स्टेट कब तक दे सकता है, जब तक की डीम साग का पत पुना भर्रा जाए, ता स्टेट गर्म में, अब इसे क्लास्पूर में पताया अब इसे क्लास 4 में SDM साफ की नियुक्ति के बात आई है रास्तरकार आवशक्ता के अंसार किसी कारपालक में स्टेट को उबखंड का बारसादक बना सकती है और उसके भारसादन से मुक्त कर सकती है इस प्रकार किसी उपखंड का भारसादक बनाएगा है उब खंड मесट्ेट यानि कि SDM कहला आएगा यानि कि सबच्डी विजनल में स्टेट कहला आएगा यह उपखंड में स्टेट कौन होते हैं? यह उफखन बाइस्ट्रीट वह होते हैं जो जिले के किसी खंड में के अधिकारी हों तो जो जिले के अधिकारी होंगे वो डियम साहब होंगे और जिले में ही डियम साहब के उतरवर्ती कौन माने जाएंगे एडियम साहब माने जाएंगे और उनके नीचे कोन आएगा? SDM साब आएंगे अब 4 में एक नया जोला गया है clause जोलकि 2005 की amendment से जोला गया है जिसमें कहा गया है The state government may by general or special order and subject to such control and direction as it may deem fit to impose delegate its power under subsection 4 to the district may state रास्तरकर साधारन या विशेश आदैस्क के द्वारा ऐसे नियंत्रन और देदेशों के अधीन रहते हुए जो वाद है रूपित करना ठीक समझे उपधाराचार के अधीन अपनी शक्तियां जिला में state को प्रत्यायूजित यानि डेलिगेट कर सकती है यानि कि state government जो होगी वह अपनी power को डिला किसको डेलिगेट कर सकती है डिम साब को तो यहां पर यह दोजर पांच के अमेंडमेंट से आया है कि यहां पर यह बताया गया है यदि चाहे तो उफ धारा चार क्या दीन अपनी शक्तियां जिला में state को डेलिगेट कर सकती है क्लास पाहिम बताया कि नथिं इस शक्षिट अप्रत्यायूजित को डेलिगेट कर सकती है इस धारा की कोई बात तथ हमें प्रवर्थ किसी विधी के अधीन महानगर छेट के संब्द में किसी कालपालक पर स्टेट को किसब सकतिया या उनमें से कोई शक्ती पुलिस आयूत को प्रदद करने में राश्तरकार को प्रवर्थ नहीं करेंगे या नहीं मनाकर नहीं करेंगे की सेक्शन 20 की कोई बात स्टेट गवर्रमेंट को कोई बंधन नहीं डालेगी कि वो पुलिस कमिश्टर को कोई पावर डेलीगेट करने में तो यह आपने देखा कि आज अभी मैंने आप से शेक्शन 20 की एक्जिगुटिव मेंस्टेट के उपर चर्चा किये हैं अब इसके आगे मैं शेक्शन 22 पर चर्चा करूंगा जो की लोकल जुरिदिक्शन आप एक्जिगुटिव मेंस्टेट की बात करता है या निकारपाल में सब्सक्तियों का या उन में से किनी का प्रियोग कर सकेंगे जो इस साहिता के कितार यानि कि CRP से कितार उसको दी गई है अब इसे क्लास्टों पर बताया गया सब्सक्राइब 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 इसे परिनिश्चेदार जैसा उबंदी थे उसके सिवाए प्रतियक ऐसे मेंस्टेट को अधिकारता और शक्तियों का विस्तार जिले में सरवर्थ होगा इसे परिनिश्चेदार जैसा कि उबंदी थे उसके सवाए प्रतियक मेंस्टेट की अधिकारता की सक्ति का विस्तार जिले में सरवर्थ होगा यह जो मेंस्टेट साव होंगे वह पूरे जिले में उनकी अधिकारता होगी तो यह आपने देखा कि आज मैंने आप से सेक्षिन ट्विंटी पर चर्चा की जो कि एक्जिक्टिव मेस्टेट की बात करता है डियम की बात करता है पुलिस कमिशर को पर पाउर डेलिगेट करने की बात करता है इसके बाद मैंने सेक्षिन ट्विंटी पर बात की जो कि एक्जिक्टिव मेस्टेट के जुरिडिक्शन की बात करता है जिसमें बताया है कि एक्जिक्टिव मेस्टेट के जुरिडिक्शन होगा जिले में सर्वत होगा यह नहीं सब तरफ होगा अब इसके आगे मैं आपक एक्जिक्जिटिव मेकिंग ओवर और विड़्ॉल ऑफ किस बाई एक्जिटिव में स्टेट यानि कि सेक्शन 411 CRPC की बात करूंगा कि सेक्शन 411 CRPC में बताया गया है कि कारपालक मेंस्टेट दारा मामले को अपने अधिनस मेंस्टेट के हवाले के जाना या वापस लिया जाना यानि कि एनी डिस्टिक मेंस्टेट और SDM में में कोवर फार डिस्पोजल एन रिप्रोसेटिंग विच हाज बिन स्टार्ट बेफोर हिम तो एनी मेंस्टेट सवार्ने तो हिम कोई जिला मेंस्टेट या उपखन मेंस्टेट किसी ऐसी करवाई को जो उसके समझ आरम हुई ह जुकी हो निप्टाने के लिए अपने अधीनस किसी मेंस्टेट के हवाले कर सकता है यादि कोई डीम साफ के अपने मुकदमे को इताकिल किया है तो वह डीम साहब उस मुकदमे को सनवाई के लिए किसी SDM को हैंड़ोवर कर सकते हैं इसके क्लास बीम बता है कि को ótimo зачем कppt वा 되어 अधीना किसी मेंस्टेट से किसी मामले को बजा सकता है कोन मगा सकता है उ rozm वापस मगा सकता है और गजिए को दिंड्र को निरदेश कर सकता है है तो यहां पर DM साहब जो होंगे वो अपने अधिनस किसी SDM साहब को इस्थारा इंतरित कर सकते है या किसी SDM या फिर किसी Un-Executive मेस्टेट के पास से कोई मामला अपने पास वापस मगा सकते है और उस मामले की समनाई वो स्वैम भी कर सकते है या फिर किसी Un-Executive मेस्टेट को ट्रांसर कर सकते हैं यह सेक्शन 11, 411 CRPC में बताया गया है तो आज मने Executive मेस्टेट से समबंदिस Section 20 पर चर्चा की उसके jurisdiction यानि Section 22 पर चर्चा की और उसके विड्रॉल मुकदमे के विड्रॉल करने के बारे में चर्चा की है Section 411 CRPC की पर चर्चा की है Section 412 CRPC में बताया गया है कि जब भी मेस्टेट सेक्शन 48, 9, 10, 11 कि अधीन कोई आदेश करेगा चाहे हो आदेश 69 के दारा किया गया हो या मेस्टेट के दारा किया गया हो तो वो अपने कारणों को लिखेगा यानि कि जो भी आर्डर होगा Section 411 में 408 में, 409 में, 4010 में या 411 में तो वो रीजन आर्डर होगा CRPC के अन प्रवधान के उपर मैं अपने आने आने ले लेक्चर पसीरी में चर्चा करूँगा यदि आपको मेरा चनल समझाता है तो किसे आपको मुझे से कुछ अन तरह की एक सालावी लेनी है तो उसके लिए आपको स्वागत है मेरा मुबाइल नमबर डिस्क्रिप्शन बाक्स में आलवेस पड़ा रहता है आप मुझे फोन कर सकते हैं आप समेरी आगे मुलकात अपने आरे आरे लेक्शर में होगे तब तक के लिए जैन जै भारत